राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान से मैं doctor Pawan Kumar Chauhan, senior executive officer. योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ईश्वर भारद्वाज, जो प्रोफेसर हैं गुरुकुल कांगड़ी यूनिवर्सिटी हरिद्वार से। ये योग के विभागाध्यक्ष हैं और डीन हैं मेडिकल साइंस के। इस यूनिवर्सिटी के जो योग के लिए भी बहुत ही फेमस यूनिवर्सिटी है, जो योग के नाम से दूर दूर तक जानी जाती है। आज हमारे साथ में योग के संदर्भ में बातचीत करेंगे प्रोफेसर ईश्वर भारद्वाज जी। तो मैं इस कार्यक्रम में प्रोफेसर भारद्वाज जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जो योग का कार्यक्रम NIOS ने यानी राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान ने बनाया है, जिसका नाम है योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम यानी योगा टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम, जो स्पेशली उनके लिए बना है जो योग में रुचि रख, योग में काम करना चाहते हैं और साथ में टीचर बनना चाहते हैं, योग शिक्षा देना चाहते हैं। तो इस कार्यक्रम के विषय में, चूँकि आप इस कार्यक्रम के पाठ्यक्रम समिति के अध्यक्ष भी हैं, तो इस कोर्स के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत अच्छा आपने ये पाठ्यक्रम तैयार कराया है डॉक्टर चौहान साहब। ये निश्चित रूप से इस प्रशिक्षण के बाद जो प्रशिक्षार्थी इस पाठ्यक्रम को करेंगे वो अपना रोजगार भी चला सकते हैं। ट्रेनिंग का जो पर्पज़ है वो है उनको किसी तरह से भविष्य में जीवन में काम आए। अपने स्वास्थ्य का संरक्षण करेंगे, दूसरे के स्वास्थ्य का संरक्षण करेंगे, जो ट्रेनिंग देंगे उससे रोजगार का भी अवसर उपलब्ध होगा। और इसमें वो सारी चीज़ें रखी गई हैं जो ज़रूरी हैं आपको योग प्रशिक्षण के लिए होनी चाहिए।
योग सर कितना उपयोगी है हम सभी के लिए? जैसा कि आजकल तो योग के प्रचार प्रसार बहुत तेज़ी से बढ़ा है, अलग-अलग संस्थान कई बार योग की परिभाषा ही बदल देते हैं, तो योग के संदर्भ में कई बार कुछ भ्रांतियाँ भी हो जाती हैं। कोई संस्थान किसी तरह से करा रहा है, कोई संस्थान किसी तरह से योग को करा रहा है। इस संदर्भ में सर आप क्या कहना चाहेंगे?
योग की उपयोगिता दिनों दिन बढ़ती जा रही है। जब से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रारंभ माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा किया गया है, तब से तो हर क्षेत्र में योग की डिमांड बढ़ रही है।
जो योग की उपयोगिता को देखें तो जीवन के हर क्षेत्र में योग काम आ रहा है। चाहे शारीरिक स्वास्थ्य संरक्षण की बात हो, मानसिक रूप से विकास की बात हो, बौद्धिक विकास की बात हो, या आध्यात्मिक उन्नति की बात हो, हर दृष्टिकोण से मनुष्य के लिए उपयोगी है। और आज के संदर्भ में जैसा हम देखते हैं, बहुत सारे संस्थान इसको कराने के लिए आगे आ रहे हैं। मैं उनसे भी अनुरोध करूँगा कि उसके मौलिक पक्ष को, जो मूल उसका सिद्धांत है, उसको न छोड़ें, केवल शरीर तक उसको सीमित ना करें, उसका जो सर्वांगीण लाभ है वो जनता को दें।
जी डॉक्टर साहब।
जो आपने भ्रांतियों की चर्चा की, बहुत सारी भ्रांतियाँ इस संदर्भ में ये हैं कि योग कोई जादूगरी है, योग के द्वारा ऐसी कठिन क्रियाएँ की जाती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। योग सामान्य व्यक्ति जो स्वस्थ है वो हर उसकी क्रिया को करने में समर्थ है, वो थोड़ा सा अभ्यास की ज़रूरत है। साथ ही जो उसकी विशेष स्थिति है, केवल आसन प्राणायाम तक ही सीमित ना रहे, उसका जो यम नियम का पक्ष है जिसके माध्यम से चरित्र की उन्नति होती है, समाज में व्यवस्था बनती है, सामाजिक सामंजस्य स्थापित होता है, उन सब का भी ध्यान दें। साथ ही जो आध्यात्मिक प्रगति का मार्ग है वो भी उससे खुले। हम केवल भौतिक जगत की चकाचौंध में ही फंस कर न रह जाएं, हमें उससे आगे भी बढ़ के देखना है, उससे आगे हम जाएं, ऐसी दृष्टि को ध्यान में रखते हुए योग का अभ्यास कराया जाना उचित है। और उन सभी से मेरा अनुरोध है जो योग का प्रशिक्षण कराते हैं कि वो हर पक्ष को देख करके आगे बढ़ें।
जी डॉक्टर साहब, आपने जो National Institute of Open Schooling यानी NIOS ने जो पाठ्यक्रम बनाया है teacher yoga teachers training programme, इस प्रोग्राम में आपने क्या ये सभी एक इस तरह का स्टैंडर्ड का कोई ध्यान रखा है जो नेशनल लेवल पे NIOS इस प्रोग्राम को कंडक्ट करने जा रहा है इसको?
इस पाठ्यक्रम में गागर में सागर भरने की कोशिश की गई है जिससे इस पाठ्यक्रम की उपयोगिता उन सबके लिए हो जो जो इस पाठ्यक्रम को करने के इच्छुक हों।
जी,
तो मैं समझता हूँ कि इस दृष्टि से यदि इसका अध्ययन, अध्यापन कराया जाएगा तो इसकी उपयोगिता स्वतः सिद्ध हो जाएगी। मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि पाठ्यक्रम थोड़े समय में ये ज़्यादा देने की कोशिश है और यदि ठीक ढंग में इसका अनुपालन करते हुए अभ्यास करेंगे तो निश्चित रूप से अपने कार्य में सफल होंगे और जहाँ योग की उपयोगिता को संदर्भित करने की ज़रूरत होगी, वहाँ ये पाठ्यक्रम काम आएगा।
जी डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय भी योगा शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाता है और जहाँ तक मुझे आ, पता चला है कि यहाँ हर वर्ष एक इस तरह का ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है ख़ासतौर से विदेशियों के लिए।
जी।
इस बार भी आपके कैंपस में ये प्रोग्राम चल रहा है, योगा टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम। तो इसी संदर्भ में जो NIOS का प्रोग्राम है उसके लिए आप कितना ये मान के चलते हैं कि ये प्रोग्राम भी एक अच्छे स्टैंडर्ड का होगा और सभी के लिए नेशनल लेवल पर ये प्रोग्राम सबको लाभान्वित कर पाएगा?
चौहान साहब, जो हमने पाठ्यक्रम शुरू किया था तो मास्टर डिग्री और पीएचडी पूरे देश में क्या विदेश में कहीं भी नहीं थी। जब हमने ये पाठ्यक्रम यहाँ शुरू किए, यूजीसी से परमिशन लेकर के मास्टर डिग्री और फिर पीएचडी शुरू की थी। उसके बाद इसका विस्तार हुआ और अब अनेक विश्वविद्यालय मास्टर डिग्री भी और पीएचडी चला रहे हैं। मुझे देख के बहुत अच्छा लगता है कि जिस पौधे को सींच करके बड़ा किया था, आज वो फल देने लगा है। और जहाँ तक इस योग के विस्तार की बात है, देश में तो हमारे हज़ारों की संख्या में छात्र काम कर ही रहे हैं। विदेशों में भी पचास से भी ज़्यादा देशों में आज गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय के योग के टीचर काम कर रहे हैं। हमारे यहाँ प्रशिक्षण लेने के लिए जो आते हैं, उनमें बाहर से आके जो विधिवत डिग्री लेके जाते हैं वो भी हैं। यहाँ से एमए और पीएचडी करके भी गए हैं विदेश, विदेशी छात्र।
जी।
यहाँ जो करने आते हैं सर्टिफिकेट, डिप्लोमा के पाठ्यक्रम में अभी एस्टोनिया से आए हुए हैं और अभी चाइना का एक ग्रुप आया हुआ है जो ट्रेनिंग ले रहा है।
जी डॉक्टर साहब।
चाइना के ऐसे हम पाँच छः ग्रुप कर चुके हैं पहले। स्पेन का एक ग्रुप अगले वहाँ आने वाला है।
तो हमारे पास छात्रों की कमी नहीं है। जो देश में प्रचलन में आज व्यवसाय में काम कर रहे हैं, वो हमारे ऐसे बहुत सारे छात्र हैं जो एक लाख से भी ज़्यादा महीने की इनकम जिनकी है और बहुत इससे भी कहीं ज़्यादा और आगे बढ़कर के वो काम कर रहे हैं।
जी।
तो खुशी इस बात की है कि गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय ने योग के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में जो काम किया है, स्वामी श्रद्धानंद जी महाराज की सतत प्रेरणा से जो दिव्य उनकी उपस्थिति हम यहाँ महसूस करते हैं, उसके कोई कहीं कमी किसी तरह की आपको नहीं दिखाई पड़ेगी। और मैं समझता हूँ कि योग के क्षेत्र में हम जितना काम कर रहे हैं, रिसर्च का भी है, वो सब विश्वविद्यालय के लिए बहुत ही मील का एक पत्थर साबित होगा।
जी डॉक्टर साहब। तो राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान का यह पाठ्यक्रम अपने नेशनल स्टैंडर्ड में खरा उतर पाएगा?
बिल्कुल ये पाठ्यक्रम अपने आप में पूर्ण है और जो इस पाठ्यक्रम का अध्ययन अध्यापन करेंगे तो उनको निश्चित रूप से इसमें आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे, ऐसी मेरी कामना है।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने इस कार्यक्रम की जानकारी दी और आपने बताया कि नेशनल स्टैंडर्ड के आधार पर यह पाठ्यक्रम सभी के लिए बहुत ही उपयोगी होगा और समुचित लाभ पूरे देश को इसका मिल पाएगा। हमें उम्मीद है कि ये पाठ्यक्रम सभी के लिए वास्तव में एक ऐसी दिशा देगा जो कि लोग योग के साथ स्वास्थ्य और अपना आध्यात्मिक विकास भी कर सकेंगे। देश के विकास में, देश के अन्य कई कामों में भाग ले सकेंगे और अच्छा काम कर पाएँगे, ऐसा हमारा विश्वास है। इसी के साथ मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद डॉक्टर साहब।